Hello students, welcome to my YouTube channel. दो तीन दिनों से मैं आप लोगों के comment का कुछ Reply नहीं कर पाई हूँ, तो आज मैं इस video के थ्रू आप लोगों के सारे कमेंट्स का Reply कर दूँगी। तो जिन्होंने भी मुझसे comment में अपने कोई डाउट पूछे थे, ये video उनके लिए है, क्योंकि उनके सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएँगे। साथ में अगर आपका भी कोई नए स्टूडेंट्स का कोई ऐसा डाउट है तो वो भी इसे देख सकते हैं, उनके सारे डाउट्स इस video से क्लियर होंगे। तो चलिए एक एक करके मैं comment ले रही हूँ। ये यहाँ पे लिखा है, मैम क्या GGU में scholarship भरा भरा रहा है, बी फार्मा में कितना scholarship मिलता है, SC category. My dear Umesh Ratre, GGU में scholarship भरा रहा है क्योंकि ये cg scholarship है। It means आप CG के किसी भी कॉलेज में पढ़ रहे हैं, आप scholarship में फॉर्म भर सकते हैं, और चाहे किसी भी कोर्स के लिए। एंड मैंने यहाँ पे आपको पहले ही कल एक video में समझाया था आपको scholarship कितनी मिलेगी, आप किस कैटेगरी के हैं, कितनी फीस आपकी है, उस पर डिपेंड करता है। अगर आपको और ब्रीफ में जानना है तो कल का video देखिए, जहाँ पे मैंने बताया है cg scholarship में कितना पैसा मिलेगा और कितनों को पैसा मिलेगा। इस video को ज़रूर देखिए, उमेश रात्रे। हाँ यार, अब क्या करें समझ नहीं आ रहा है। खगेश्वर साहू, आपका भी ये डाउट क्लियर हुआ होगा। आप GGU में अगर एडमिशन लिया है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। मैम मैं अभी इंजीनियरिंग फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया हूँ, तो गवर्नमेंट कॉलेज में इस फॉर्म को भर सकता हूँ क्या? बिल्कुल भर सकते हैं आप। और इंस्टीट्यूट और कोर्स कोड कैसे निकालूँ? देखिए अनीश शर्मा, पहली चीज़ तो मैं ये बता दूँ कि अगर आपका कैटेगरी जनरल है तो आप नहीं भर सकते। दूसरी चीज़, अगर आपका कैटेगरी जनरल नहीं है तो आप भर सकते हैं। और कोर्स कोड आपको वेबसाइट में मिलेगा, और मैंने जो ये video आप देख रहे हैं इसमें बताया है आपको कोर्स कोड कहाँ से निकालना है। इंस्टीट्यूट जो लिखा हुआ इंस्टीट्यूट की लिस्ट, उसी में जाइए आगे, वहीं पे कोर्स कोड है या फिर कोर्स कोड का अलग से एक पेज बना हुआ है ऊपर में देखिए, मैंने इस video में बताया है, ठीक से देखिए आप कि स्कूल वाला ऑप्शन चॉइस करूँ। देखिए स्कूल वाला ऑप्शन नहीं चॉइस करना है आपको। यहाँ पे आप, आप फर्स्ट ईयर में जा रहे हैं तो आपको कॉलेज कोर्स कोड ही भरना होगा, अपना इंस्टीट्यूट कोड। और मैम मैं जीसी जगदलपुर में एडमिशन लिया हूँ तो कॉलेज की तरफ से नोटिस आएगा scholarship का? देखिए कोई नोटिस नहीं आएगा।
यहाँ पे अगर आपको नोटिस आता भी है तो जब आप कॉलेज आपका स्टार्ट हो जाएगा तो आपको एक बार ऐसी इन्फॉर्मेशन देने के लिए आपको बता दिया जाएगा। बाकी कॉलेज की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है इस scholarship की, इसीलिए आपको जब बता दिया गया है तो आप scholarship फॉर्म भर दीजिए अगर आप जन, आपका कैटेगरी जनरल नहीं है तो, क्योंकि ये scholarship cg scholarship S T S C O B C के लिए है सिर्फ। मैम जी सी बी एस पी में B tech B and what about G C Raipur? Okay ma'am, G C Jagdalpur में कौन सा डिग्री मिलता है? Anish Sharma and Reshma Verma. G C Raipur, Bilaspur, Jagdalpur, या मैं ये कहूँ C S V T U से आप अगर इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो अब बी टेक मिलता है, अब बी टेक की डिग्री मिलती है, पहले बी ई की डिग्री मिलती थी। एंड I hope अब ये जो डाउट है बहुत से स्टूडेंट्स का था वो क्लियर हुआ होगा। चैतन्य वांजारी, आपका डाउट है मैम जीईसी रायपुर में एडमिशन के लिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट कंपलसरी है क्या? क्योंकि वेबसाइट में डोमिसाइल सर्टिफिकेट कंपलसरी का जिक्र नहीं हुआ है, प्लीज़ कंफर्म करके बताइए मैम। माय डियर, वेबसाइट में तो मेंशन नहीं है, मैं ये भी जानती हूँ, बट कुछ स्टूडेंट्स जो पहले एडमिशन ले चुके हैं किसी किसी कॉलेज में, वहाँ पे तो मांगा गया है सीजी डोमिसाइल। सो बेटर है कि आप भी लेके जाइए। बट जीसी रायपुर में अभी तो स्पॉट काउंसलिंग के लिए आप पूछ रहे होंगे क्योंकि बाकी एडमिशन प्रोसेस तो ख़त्म हो चुका है सेकेंड राउंड का, तो स्पॉट काउंसलिंग के पहले आप बनवा सकते हैं सीजी डोमिसाइल सर्टिफिकेट, आपका बहुत जल्दी बन जाएगा। चॉइस सेंटर में जाइए, बनवा लीजिए, बन जाएगा ईजिली आपका, नहीं है अगर आपके पास तो। मैम मेरा Shri Shankaracharya technical campus college में एडमिशन ले लिया है बी फार्मेसी में, बट अभी तक हम लोग का online class चालू नहीं हुआ है और हमारे कॉलेज में सभी कोर्स की एडमिशन प्रक्रिया शुरू हो गया है, तो क्या हम लोगों का भी online class 1st November से स्टार्ट हो जाएगा क्या ma'am? Please reply. Afzal, Afzal Ali, देखिए 1st November से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी ऐसा कहा जा रहा है, तो आप ये मान के रखिए कि हो जाएगी क्लासेस स्टार्ट, बट आपके कॉलेज से ही आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगा, कोई ऑफिशियल नोटिस आएगा तो आपको ज़रूर इन्फॉर्मेशन मिलेगी, अगर नहीं आता है तो कॉलेज के ही जो आपके डिपार्टमेंट के जो फैकल्टीज़ है वो ही आपको इन्फॉर्म करेंगे, वही टाइम टेबल भी बताएंगे आपको। थोड़ा पेशेंस रखिए, आएगा सबकी क्लासेस स्टार्ट होने का जब ऑर्डर आ चुका है यूजीसी की तरफ से तो स्टार्ट होगा।
मैम ऑफलाइन क्लास कब से स्टार्ट होगी? C R army gaming. Ma'am school कब ओपन होगा? देखिए ऑफलाइन क्लास इन स्कूल मतलब आप पूछना चाह रहे हैं स्कूल और कॉलेज कब खुलेगा, तो इस बारे में कोई इन्फॉर्मेशन किसी के पास भी नहीं है अभी फ़िलहाल के लिए। मैम पॉलिटेक्निक का कब से स्टार्ट होगा? आप भी शायद online class का पूछ रहे हैं, तो देखिए ऑनलाइन क्लासेस सबकी 1st November से स्टार्ट होगी ऐसा कह दिया गया है, क्योंकि ये यूजीसी की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग हो रहा है। तो आप पेशेंस रखिए, कॉलेज की तरफ से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अभी पीजी में एडमिशन हुआ नहीं है तो क्या अप्लाई होगा? क्या अप्लाई मैम पीजी वाले क्या इसमें होंगे, इसमें होगा क्या? देखिए cg scholarship में आप पीजी स्टूडेंट्स भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपका अभी एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट नहीं हुआ है तो आप वेट कर लीजिए, क्योंकि ये सीजी एडमिशन cg scholarship की डेट 30 नवंबर है। मैम जीसी जगदलपुर का भी online class चालू होगा क्या? क्योंकि मेरे को कोई कॉलेज से के थ्रू मैसेज नहीं आया है। अंशुल प्रजापति आपका भी स्टार्ट होगा, क्योंकि मैं आपको पहले से बताते आ रही हूँ सी एस वी टी के कुछ कुछ कॉलेजेस में ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है, भले एक क्लास हो दो क्लास हो, लेकिन स्टार्ट हो चुकी है। तो आपका भी होगा, पेशेंस रखिए, कॉलेज की तरफ से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। मैम क्या जीजीयू में scholarship भर रहा है, फार्मेसी में कितना scholarship मिलता है? उमेश रात्रे आपका डाउट मैंने पहले ही क्लियर कर दिया है, सबसे पहले ही वीडियो स्टार्ट हुआ तो आपका डाउट आई होप क्लियर हो चुका होगा। अब ये है मैम मेरा कॉलेज में कहाँ की क्लासेस 1 दिसंबर से चालू होगी? फनी गाय, फनी गाय आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी कि सीजी की मोस्टली कॉलेजेस में 1 नवंबर से क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं ऑनलाइन, ये यूजीसी की गाइडलाइंस है। बट 1 दिसंबर से सिर्फ उसी कॉलेज में स्टार्ट हो रही है जो कि ए आई सी टी ई के एफिलिएटेड कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो मैं आपको ये एडवाइस देना चाहूँगी कि ए आई सी टी ई के वेबसाइट ओपन करिए, वहाँ पे देखिए छत्तीसगढ़ के कौन से यूनिवर्सिटीज़ है जो ए आई सी टी ई के अंदर आती हैं, उनकी ही सिर्फ 1 दिसंबर से होगी, बाकी की 1 नवंबर से हो रही है। Ma'am can you also fill the form of GGU in cg scholarship ma'am? Uh, what she is saying, she or he, Monu Dhanlia, Dhanelia. In ma'am, G, cg scholarship, can we apply GG also? Uh, what you are asking, maybe you are asking that if, uh, if you are from the GG Bilas, GGU Bilaspur, you are eligible to fill this cg scholarship form, my dear. Yes, you are eligible to fill the scholarship of cg scholarship. If your category is SC, ST, OBC, it doesn't matter you are from GGU or any other college, आप feel कर सकते हैं। And one thing I have to say, अगर आपको कोई डाउट है तो cg scholarship की वेबसाइट में जाके देखिए, कॉलेज कोड तो भरना ही है आपको, तो जीजीयू का दिख जाएगा नाम है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मैम मेरा नाम जीजीयू फॉरेस्ट्री में सेकेंड लिस्ट में नाम आया था, बट किसी कारण से मैं एडमिशन नहीं ले पाया था, तो क्या अभी सीट खाली होगी तो हो जाएगा क्या एडमिशन? देखिए राकेश देवांगन, आपको ये इन्फॉर्मेशन के लिए अपने डिपार्टमेंट में कॉल करना होगा, जीजीयू फॉरेस्ट्री डिपार्टमेंट में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बट मेरे अकॉर्डिंग अभी तक ऐसी कोई नोटिस नहीं आई है। अगर जो मिस कर चुके वो फिर से फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं, क्योंकि आपने चांस मिस कर दिया तो जो थर्ड या फोर्थ लिस्ट आई है उसमें स्टूडेंट्स को चांस मिल गया होगा, तो आप शायद अब अप्लाई नहीं कर सकते। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप डिपार्टमेंट में कॉल करके पूछ सकते हैं। मैम हॉस्टल वाले में कैसे करें, अभी हॉस्टल तो बुक नहीं हुआ है, लेकिन मैं हॉस्टल में रहूँगा। नरता साहू cg scholarship का आप पूछ रहे हैं। सो, अगर आपका कॉलेज में एडमिशन हो चुका है तो आप वहाँ पे पूछिए कि अब हॉस्टल का एडमिशन का क्या प्रोसेस है। और अगर हॉस्टल का प्रोसेस, अगर आपका हॉस्टल में अभी नहीं हुआ है, आपने एडमिशन नहीं लिया, हॉस्टल की फ़ीस पे नहीं करी है, तो आप थोड़ा सा रुक जाइए, क्योंकि तीस नवंबर तक अभी टाइम है, हो सकता है फॉर्म का डेट एक्सटेंड भी हो जाए, तो आप अभी वेट कर लीजिए। कॉलेज की तरफ से आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी हॉस्टल को लेके। वैसे तो मैं आपको ये बता दूं कि तीस नवंबर तक तो कॉलेजेस नहीं खुलने वाले हैं, अभी भी ये कंफर्म है, तो आप बेटर होगा वेट कर लीजिए। अगर कोई हो सकता है आपके कॉलेज की तरफ से हॉस्टल का आ जाए, बट वो इसलिए नहीं पूछ रहे हैं हॉस्टल का क्योंकि शायद वो खुद भी नहीं जानते कि अभी जो छः महीने हैं उस समय कॉलेज खुलेगा या नहीं, कोई कंफर्मेशन नहीं है, इसीलिए शायद वो नहीं पूछ रहे। बट अगर आपको डाउट है तो आप एक बार कॉलेज में पूछ लीजिए कि हॉस्टल के एडमिशन का क्या करना है, आपने जिस भी कॉलेज में एडमिशन लिया होगा, उसके बाद आप फॉर्म भर दीजिए या फिर आप वेट कर लीजिए। मैम मेरा D O B two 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 thousand four है और मैं पॉलिटेक्निक कर रहा हूँ, तो अप्लाई नहीं हुआ, बोल रहा है D O B two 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 thousand two वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, अब क्या करूँ? सोशल वर्क जो भी आपका नाम है, आपको मैं बताना चाहूँगी two thousand two it means seventeen year and you are fifteen year old only, तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते, आप दो साल के बाद ही अप्लाई करिएगा। क्या एडमिशन कैंसिल करने पर फीस रिफंड हो जाएगा? आ, सागर चौधरी, मेरे अकॉर्डिंग तो हो जाएगा जीजीयू का फीस रिफंड, बट आप एक बार डिपार्टमेंट में कॉल करके पूछ लीजिए, अगर आपको कोई डाउट है तो ज़्यादा बेटर होगा, आपने जिस भी डिपार्टमेंट में एडमिशन लिया है।
जो फीस है वो ईयरली है ना मैम? रोशन चंद्रा, अगर आप ये बात कर रहे हैं गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक अंबिकापुर कोर्स की, तो इस वीडियो में साफ साफ आपको दिख रहा होगा वहाँ पे first and third semester mention है। So why are confuse about yearly fees and semester fees? यहाँ पे ऑलरेडी इस वीडियो में इतने क्लियरली मेंशन है, first and third semester fees है वो। Thanks for the best information ma'am, thank you Khushi Gupta. Ma'am scholarship के लिए अप्लाई कैसे करना है? What you are asking it, if you are asking for the cg scholarship, Jitesh Pal, आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, scholarship करके एक मैंने प्लेलिस्ट अलग से बना दिया है अब, तो आपको scholarship फॉर्म भरने का प्रोसेस वहाँ से मिल जाएगा। मैम पीपीटी का थर्ड राउंड का नहीं हो रहा है क्या खाली सीटों पर? देखिए third round, I mean you are asking about spot counselling, तो पीपीटी का होगा, अभी पीटी का बस स्टार्ट होने वाला है अक्टूबर नवंबर फर्स्ट वीक से, दिवाली के बाद आप लोगों का भी होगा third round spot counselling. And what about this? Sorry ma'am, मेरा मतलब क्लास ऑनलाइन 1st November से होगा या कॉलेज से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है? जीसी अंशुल प्रजापति, आई होप आपका डाउट मैंने पहले ही क्लियर कर दिया है। scholarship के लिए मैम कैसे अप्लाई करें? रुपेश देवांगन, आपको भी सेम यही कहूँगी, प्लेलिस्ट में वीडियो है, प्लेलिस्ट में एक बना हुआ है, जाके देखिए scholarship करके, वहाँ पे पूरा प्रोसेस बताया है वीडियो में, देख सकते हैं आप। आपका भी सोशल वर्क मैंने डाउट क्लियर किया। मैम स्पॉट काउंसलिंग कब से होगी, प्लीज़ रिप्लाई। सुरेंद्र गुप्ता, मैंने स्पॉट काउंसलिंग कब होगी इससे रिलेटेड पहले ही सीजीडीटी की एक कॉल रिकॉर्डिंग आपको सुनाई थी, अगर आपने नहीं दिखा, देखा है उसे तो देख लीजिए। और बताना चाहूँगी 1st November से स्टार्ट होने वाली बाकी डिटेल्स, स्पॉट काउंसलिंग का प्रोसेस भी मैंने पूरा बता रखा है अपनी वीडियो में, मतलब एक चैनल में, मेरे चैनल में स्पॉट काउंसलिंग का पूरा प्रोसेस है जिससे मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से बताया, बिकॉज आई एम श्योर आप किसी भी स्टूडेंट से पूछिएगा उनके सारे डाउट्स क्लियर हो चु-, हो चुके हैं स्पॉट काउंसलिंग का वो वीडियो से, तो आप देख लीजिए पहली चीज़। और दूसरी चीज़, मैंने सीजीडीटी की दो दिन, दो या तीन दिन पहले मैंने सीजीडीटी की एक रिकॉर्डिंग डाली थी, उसमें ऑलरेडी बताया है, और भी डाउट्स जो भी थे सारे क्लियर हुए हैं। सीजीडीटी की कॉल रिकॉर्डिंग आप सुन सकते हैं। पीटीआरएसयू में मास्टर डिग्री के लिए फॉर्म कब तक आएगा? अ, रवि चौहान, अभी इस बारे में कोई अपडेट नहीं है, आता है तो ज़रूर इन्फॉर्म करूँगी। मैम बीएससी फर्स्ट ईयर का न्यू ऑल सब्जेक्ट्स भेजना। संदीप कुमार, बीएससी किस बीएससी के लिए? मीन्स आप थोड़ा सा और डिटेल बताइए, then I will tell. Ma'am जो लोग उस टाइम अप्लाई नहीं किए थे उन लोग डायरेक्ट ओपन काउंसलिंग के थ्रू नहीं हो पाएगा क्या? देखिए थानेश्वर ध्रुव, अभी भी फिफ्थ लिस्ट ही आ रही है, तो यहाँ पे अभी कोई नए स्टूडेंट्स के लिए कोई ओपन काउंसलिंग जैसा प्रोसेस नहीं है जीजीयू में।
And if you are asking about PG, अगर आप पीजी कोर्स के लिए पूछ रहे हैं तो अभी तक तो ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आया कि ओपन काउंसलिंग को लेके। सो, अगर आता है तो I will update about that. Ma'am B की स्पॉट काउंसलिंग कब? सुरेंद्र आपका डाउट क्लियर हुआ होगा। हेमचंद यूनिवर्सिटी का पीटीआरएसयू ने भेजा, ओके। हेमचंद यूनिवर्सिटी का माय डियर आपको भी इंफॉर्मेशन हेमचंद यूनिवर्सिटी के थ्रू मिलेगी। राम पैकरा कब से क्लास स्टार्ट होगा? मैम कंफर्म है ना 1st नवंबर को ऑनलाइन पढ़ाई चालू हो जाएगा सी एस वी टी यू का? भोप सिंह श्रीवास, मैं आपको बताना चाहूँगी सी एस वी टी यू के अंदर जो अभी जितने भी कॉलेजेस में से कुछ कुछ कॉलेजेस में ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है, आपकी भी होगी स्टार्ट। सेकेंड थर्ड फर्स्ट कब से होती है देखते हैं, लेकिन 1st नवंबर से स्टार्ट होना है, ये सीजी गवर्नमेंट ने तो कह दिया है और, और ये यूजीसी की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ही है, तो आप पेशेंस रखिए, आपको कॉलेज के थ्रू पता चलेगा। सुरेंद्र गुप्ता आपका डाउट क्लियर होगा होगा। डोमेंद्र बघेल का डाउट है कब से क्लासेस स्टार्ट होगी फर्स्ट ईयर बीटेक जीसी का? देखिए आपको कॉलेज के थ्रू इन्फॉर्मेशन मिलेगी क्लासेस से को लेके। मैम एड्रेस में कुछ मिस्टेक है तो scholarship मिलेगा कि नहीं? माय डियर योगेंद्र कुमार, आप ऐसा मिस्टेक ना करें, क्योंकि यहाँ पे ये scholarship की बात है और आप जानते तो होंगे, मैंने इसमें बता ही रखा है आपको कि कितना मिलेगा, कितना पैसा मिलेगा। तो जब आपको scholarship चाहिए तो ऐसी गलती ना करें। अगर मिस्टेक्स, थोड़ी सी मिस्टेक है तो चल जाएगा, फॉर एग्जांपल स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह, बट अगर आपने कोई ज़्यादा मिस्टेक की है तो मेरे अकॉर्डिंग शायद आप फिर से फॉर्म भर सकते हैं। सो ज़्यादा गलती ना करें। एंड आई होप मैंने अभी जो भी जितने डाउट्स जिनके थे सबके क्लियर किए होंगे इस वीडियो से, और आप लोगों के डाउट्स क्लियर हुए होंगे। और अगर कोई नई स्टूडेंट्स भी इसे देख रहे होंगे तो इस तरीके के अगर आपके डाउट्स होंगे तो आपके भी क्लियर हुए होंगे। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। और मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी, अगर मैं comment का reply नहीं कर पाती हूँ तो आप थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, क्योंकि मैं comment का reply दूंगी। मैं अगर नहीं दे रही हूँ तो मैं I am, I am busy somewhere, इसलिए मैं नहीं दे पा रही हूँ comment का reply, बट मैं दूंगी, इसलिए आप लोग थोड़ा पेशेंस रखा करिए। सो, इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा ऐसे वीडियो के अपडेट्स के लिए, आई मीन आगे के वीडियो के अपडेट्स के लिए, और आपके डाउट्स भी क्लियर हों इसी तरीके से, तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। And thank you so much for watching this video.